Hello friends, welcome back to Job Career India. Friends, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं नेशनल हेल्थ मिशन के न्यू रिक्रूटमेंट के बारे में, और साथ ही हम बात करेंगे कि ये वैकेंसी किस पोस्ट के लिए आई हुई है और कौन-कौन से कैंडिडेट इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर पाएंगे। तो वीडियो पर बने रहें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको अगली आने वाली वीडियो की अपडेट मिल जाएगी। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं नेशनल हेल्थ मिशन की ये ऑफिशियल वेबसाइट है, ये इसका ऑफिशियल Notification है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको इस वैकेंसी से जुड़ी हुई सारी details Job Career India dot com पर मिल जाएगी। आप यहाँ पर जाकर इस वैकेंसी से जुड़ी सारी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं कि ये वैकेंसी किस पोस्ट के लिए आई हुई है और कितनी सीटों पर ये वैकेंसी जारी की गई है। साथ ही इस फॉर्म को आप कब से कब तक अप्लाई कर पाएंगे, यहाँ पर आपको ये सारी डिटेल्स देखने को मिल जाती है। फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये वैकेंसी स्टाफ नर्स की पोस्ट के लिए जारी की गई है। यहाँ पर इस भर्ती के लिए मेल और फीमेल दोनों ही कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। बात करें नंबर ऑफ वैकेंसी की, तो इस वैकेंसी के लिए दो हज़ार दो सौ चौरासी सीटों पर यह वैकेंसी जारी की गई है। फॉर्म अप्लाई करने की बात करें तो इस फॉर्म को पच्चीस नवंबर से बाईस दिसंबर तक अप्लाई कर पाएंगे आप। फॉर्म अप्लाई करने की बात करें तो इस फॉर्म को आप ऑनलाइन ही अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका ऑफिशियल Notification है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश की ये वैकेंसी है। सत्रह नवंबर दो हजार बाईस को Notification जारी हो चुका है। पोस्ट की बात करें तो ये भर्ती संविदा स्टाफ नर्स की पोस्ट के लिए जारी की गई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं संविदा स्टाफ नर्स की पोस्ट है, जिसमें फीमेल और मेल दोनों ही कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। बात करें नंबर ऑफ सीटों की, तो फीमेल कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर दो हजार छप्पन सीटें हैं, मेल कैंडिडेट्स के लिए दो सौ अट्ठाईस सीटें देखने को मिल रही हैं। सैलरी की बात करें तो फीमेल कैंडिडेट्स के लिए बीस हजार रुपए पर मंथ सैलरी रहने वाली है। मेल कैंडिडेट्स की सैलरी की बात करें तो मेल कैंडिडेट्स के लिए भी बीस हजार रुपए पर मंथ सैलरी रहने वाली है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो फीमेल कैंडिडेट्स की जो क्वालिफिकेशन रखी गई है, आपका नर्सिंग में बीएससी कंप्लीट होना चाहिए। इसके साथ अगर आपने फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो से टेंथ या ट्वेल्थ पास आउट किया तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। मेल कैंडिडेट्स की क्वालिफिकेशन की बात करें तो मेल कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन रखी गई है, नर्सिंग में आपका बीएससी होना चाहिए या फिर फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी से आपने टेंथ या ट्वेल्थ पास आउट किया तो भी आप इस पोस्ट के लिए यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। एज लिमिट की बात करें तो फीमेल कैंडिडेट्स के लिए जो एज लिमिट है वो मिनिमम इक्कीस और मैक्सिमम तैंतालीस साल देखने को मिल रही है। साथ ही रिजर्व कैंडिडेट्स है तो आपको पांच साल की यहाँ पर छूट देखने को भी मिल जा रही है। मेल कैंडिडेट्स की एज लिमिट की बात करें तो मेल कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर मिनिमम इक्कीस और मैक्सिमम तैंतालीस साल एज रखी गई है। साथ ही यहाँ पर मेल कैंडिडेट्स को भी यहाँ पर पांच साल की छूट देखने को मिल जा रही है, जो कि आपकी एक एक दो हजार तेईस तक काउंट की जाएगी। फॉर्म अप्लाई करने की बात करें तो इस भर्ती के लिए जो आपका फॉर्म है वो आप W W dot S A M S dot C O dot in पर जाकर अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आप Job Career India dot com पर जाकर अप्लाई ऑनलाइन के लिंक पर जाकर भी इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको इस लिंक पर क्लिक करना है। इस लिंक पर क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होगा। इसके बाद आप स्टाफ नर्स के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, जिसकी लास्ट डेट आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है बाईस दिसंबर दो हज़ार इसके बाद आपको अप्लाई नाउ पर क्लिक करना है। अप्लाई नाउ पर क्लिक करने के बाद आपको वापस अप्लाई नाउ पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर इसकी ऑफिशियल notification देखने को मिल जा रही है, इसे अच्छे से पढ़ लीजिएगा इसकी गाइडलाइंस। उसके बाद इस भर्ती के लिए अप्लाई करना है आपको। इसके बाद आपको यहाँ पर अप्लाई नाउ पर क्लिक करना है। जब आप अप्लाई नाउ पर क्लिक करेंगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होगा। उसके बाद आपको यहाँ पर रजिस्टर पर क्लिक करना है। रजिस्टर पर क्लिक करने के बाद आपका ऐसा इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पर आपको कुछ बेसिक डिटेल्स फिल करनी है, जैसे कि यहाँ पर आपको आपका नाम डालना है, ईमेल आईडी डालनी है, आपका मोबाइल नंबर डालना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड डालना है। I agree पर क्लिक करना और इसको सॉल्व करना। इसके बाद साइन इन पर क्लिक कर देना। इसके बाद फॉर्म ओपन होगा, उसको आपको फिल कर इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करना। फ्रेंड्स, आपको इन्फॉर्मेशन कैसे लगी कमेंट्स में हमें बताइएगा। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। Thanks for watching.